हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव कुमार आज अपने यूट्यूब चैनल oto maths के माध्यम से आपके समक्ष कुछ संख्याओं के विशेष प्रकारों को लेकर उपस्थित हुआ हूँ। यानी स्पेशल टाइप्स ऑफ नंबर्स क्या होते हैं, इस विषय में आज चर्चा की जाएगी। यानी आज हमारी चर्चा का विषय रहेगा संख्याओं के विशेष प्रकार। तो इस श्रेणी में पहला देखते हैं पूर्ण वर्ग संख्याएं, परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स। वे संख्याएं जिनका वर्गमूल ज्ञात किया जा सके पूर्ण वर्ग संख्याएं कहलाती हैं। जैसे one, four, nine, thirty six, two hundred twenty five, four hundred आदि। यानी ये सभी संख्याएं पूर्ण वर्ग हैं क्योंकि इनका वर्गमूल ज्ञात किया जा सकता है। जैसे एक का वर्गमूल एक, फोर का टू, नाइन का थ्री, थर्टी सिक्स का सिक्स, टू टू फाइव का फिफ्टीन और चार सौ का वर्गमूल बीस होता है। यानी इन सभी संख्याओं का वर्गमूल पूरा पूरा ज्ञात किया जा सकता है, इसीलिए ये सब पूर्ण वर्ग संख्याएं होंगी। सेकंड नंबर है क्रमागत संख्याएं, कंटिन्यूअस नंबर्स। क्रम से आने वाली संख्याएं क्रमागत संख्याएं कहलाती हैं। इन संख्याओं में एक एक का अंतर होता है, जैसे one, two, three, four, five, six आदि। यानी ऐसी संख्याएं जो लगातार एक के बाद एक आती रहती हैं वो सब क्रमागत संख्याएं कहलाती हैं। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः ये सब क्रम से आ रही हैं, तो ये सब क्रमागत संख्याएं हुई। या अगर बीजगणित के हिसाब से देखें तो x, x plus one, x plus two, x plus three and so on और इसी प्रकार, यानी एक एक जोड़ने पर हमको क्रमागत संख्याएं मिलती रहती हैं। जैसे ये x है, इसमें एक जोड़ा x प्लस वन, फिर इसमें एक जोड़ा x प्लस टू, फिर इसमें एक जोड़ा तो x प्लस थ्री, इस तरह ये संख्याएं बढ़ती रहती हैं, एक एक के अंतर पर ये सब मिलती हैं। तीसरा प्रकार हमारा है क्रमागत सम संख्याएं, कंटिन्यूअस इवन नंबर्स। क्रम से आने वाली सम संख्याओं को क्रमागत सम संख्याएं कहते हैं। इन संख्याओं में दो दो का अंतर होता है, जैसे दो, चार, छः, आठ, दस एंड सो ऑन। यानी ऐसी संख्याएं जो दो दो के अंतर पर बढ़ती जाएं या घटती जाएं वो क्रमागत संख्याएं होंगी।
अलजबरा के हिसाब से x, x plus two, x plus four, x plus six and so on, यानी देखिए इसमें दो दो जोड़ा गया है। X में दो जोड़ा तो अगली संख्या मिली, फिर दो जोड़ा तो x plus four, फिर इसमें दो जोड़ा तो x plus छः। इस तरह से ये संख्याएं क्रम से मिलती रहती हैं। क्रमागत विषम संख्याएं, कॉन्टिन्यूअस ऑड नंबर्स, क्रम से आने वाली विषम संख्याओं को क्रमागत विषम संख्याएं कहते हैं। इन संख्याओं में भी दो दो का अंतर होता है, जैसे एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह इत्यादि। यहाँ पर देखिए ऐसी संख्याएं जिनमें दो दो का अंतर होता है, यानी दो दो के अंतर से ये बढ़ती अथवा घटती चली जाती हैं, तो ये क्रमागत विषम संख्याएं होती हैं। अलजबरा या बीजगणित के हिसाब से x, x plus two, x plus four, x plus छः, इसमें दो दो के अंतर पर यहाँ भी मिलती हैं। बस इसमें x क्या है, विषम संख्या है। इसमें क्या था, x एक सम संख्या है। यानी अगर हम एक संख्या सम ले लें और उसमें फिर दो दो जोड़ते चले जाएं तो हमको सभी क्रमागत सम संख्याएं मिल जाएंगी। इसी प्रकार अगर कोई एक संख्या विषम ले लें x और फिर उसमें दो दो जोड़ते चले जाएं तो हमको क्रमागत विषम संख्याएं सब प्राप्त हो जाएंगी। आगे देखते हैं, अगला हमारा प्रकार है पूर्ववर्ती संख्या यानी प्रीडिसेसर। किसी संख्या से ठीक पहले की संख्या उसकी पूर्ववर्ती संख्या कहलाती है। पूर्ववर्ती संख्या या प्रीडिसेसर क्या होता है, कोई संख्या और उससे एक पहले की संख्या ले लें तो वह उसकी पूर्ववर्ती संख्या हो जाएगी। जैसे सत्तर की पूर्ववर्ती संख्या सत्तर माइनस वन यानी सिक्सटी नाइन या उनहत्तर होगी। फिर अगला प्रकार है अनुवर्ती संख्या, इसको सक्सेसर भी कहते हैं। किसी संख्या से ठीक अगली संख्या उसकी अनुवर्ती या परवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या कहलाती है। जैसे 930 की अनुवर्ती संख्या 930 में एक जोड़ने पर मिली 931 हो गई। यानी कोई भी संख्या है, अगर हमें उसकी अनुवर्ती संख्या लेना है तो उसमें एक जोड़ना पड़ेगा। अनुवर्ती संख्या का दूसरा नाम परवर्ती संख्या या उत्तरवर्ती संख्या या सक्सेसर हो सकता है। तो कोई भी नंबर है उसका अनुवर्ती संख्या लेना है तो एक जोड़ के प्राप्त कर लेंगे। फिर है द्विअंकीय संख्या, टू डिजिट्स नंबर। यदि किसी संख्या का दहाई का अंक x तथा इकाई का अंक y हो तो द्विअंकीय संख्या दस एक्स प्लस वाई होगी।
यानी अगर हमें दो अंकों की संख्या बनानी है तो हमेशा हमें टेन एक्स प्लस वाई मानना होगा। जहाँ पर x हमारा दहाई का अंक है, इसीलिए इसमें दस का गुणा कराया गया, प्लस वाई, वाई हमारा यहाँ पर इकाई का अंक है, तो दस एक्स प्लस वाई जो संख्या बनेगी ये दो अंकों वाली बनेगी। जैसे तिरपन में दहाई का अंक पाँच है तथा इकाई का अंक तीन है, तो ये ऐसा क्यों? तो तिरपन को हम लिख सकते हैं दस इंटू पाँच प्लस तीन, तो यहाँ पर दहाई का अंक पाँच माना जाएगा, इकाई का अंक तीन माना जाएगा। यानी दो अंकों की संख्या में दस एक्स प्लस वाई फॉर्मेट बनता है। फिर एन अंकीय बड़ी से बड़ी संख्या, एन डिजिट्स ग्रेटेस्ट नंबर, बड़ी से बड़ी संख्या लिखने में एन का मान जितना होता है उतनी बार नौ लिखा जाता है। अगर आपको एन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बनानी है तो आप क्या करेंगे, एन का मान जितना होता है उतना बार नौ लिखा जाता है। जैसे अगर हमें मान लो छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बनानी है तो हम नौ को छः बार लिखेंगे। अगर पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बनानी है तो नौ को पाँच बार लिखेंगे। यानी जितनी अंकों की हमें बड़ी से बड़ी संख्या बनानी है उतनी बार नौ लिख देंगे, बस वो बड़ी से बड़ी संख्या मिल जाएगी। फिर अगला है एन अंकीय छोटी से छोटी संख्या, एन डिजिट्स लोएस्ट नंबर। छोटी से छोटी संख्या लिखने में सबसे पहले वन लिखा जाता है, फिर एन माइनस वन बार शून्य जीरो लिखा जाता है। जैसे छः अंकों वाली छोटी से छोटी संख्या एक और फिर इसके आगे पाँच शून्य बनाने पड़ेंगे। देखिए इसमें क्या है कि जैसे आपको कह दिया जाए एन अंकों की छोटी से छोटी संख्या बनाइए, तो आप क्या करेंगे, पहले वन लिख देंगे और फिर एन माइनस वन बार जीरो लिख देंगे आगे। अब अगला एग्जाम्पल है, जैसे मान लो छः अंकों की हमें छोटी से छोटी संख्या बनानी है तो हम वन लिख देंगे और बाकी हमारे छः माइनस वन यानी पाँच अंक बचे उन सब जगहों पर जीरो बना देंगे। यानी छः अंकों की बनानी है तो पाँच जीरो फिर वन लिखेंगे। और अगर मान लो सात अंकों की छोटी से छोटी बनानी है तो एक लिखेंगे और फिर आगे छः शून्य बना देंगे। यानी जितने अंकों की लिखनी हो उससे एक कम अंक शून्य के रहेंगे और बाकी वन रहेगा। तो इस तरह छोटी से छोटी संख्या हम लिख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है यहाँ पर महत्वपूर्ण तथ्य या Important facts. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सी जगहों पर इसका यूज आपको मिल जाएगा। बहुत सारे इसमें हमने फैक्ट्स लिखे हैं जिनके विषय में हम चर्चा करेंगे। शून्य जीरो को प्राकृतिक संख्या नहीं माना जाता है। देखिए जो शून्य होता है या जीरो होता है वो नेचुरल नंबर्स या प्राकृतिक संख्याओं के अंतर्गत नहीं आता है, क्योंकि प्राकृतिक संख्याएं एक से शुरू होती हैं।
दूसरी बात, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक है और सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या नहीं लिखी जा सकती है। यानी सबसे छोटी अगर प्राकृतिक संख्या कोई पूछे तो हम कहेंगे कि वन है, और अगर कोई पूछे कि सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या क्या है तो हमारा जवाब होगा पता नहीं, क्योंकि सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या नहीं लिखी जा सकती है। फिर तीसरा, सभी प्राकृतिक संख्याएं धनात्मक होती हैं। जितनी भी प्राकृतिक संख्याएं हैं सब पॉजिटिव होती हैं, एक से शुरू होकर के ये बढ़ती चली जाती हैं और अनंत तक चली जाती हैं, इनकी कोई सीमा नहीं होती है। अगर कोई ये कहे कि सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या मान लो हमारी ये है, तो उससे एक जोड़ करके कोई आगे बता देगा तो वो उससे बड़ी हो जाएगी, अतः सबसे बड़ी संख्या नहीं लिखी जा सकती है। सभी प्राकृतिक संख्याएं धनात्मक होती हैं। फिर अगला है, दो ऐसा अंक है जो सम और अभाज्य है। यानी अभाज्य संख्याएं जब शुरू होती हैं तो दो से शुरू होती हैं, तो दो ऐसा अंक है जो कि सम है और अभाज्य है। इसके बाद कोई भी अभाज्य संख्या आपको सम नहीं मिलेगी। फिर अगला तथ्य, एक न तो अभाज्य है और न ही भाज्य। देखिए यहाँ पर चर्चा करना जरूरी है कि जो एक होता है वो तो ना तो भाज्य माना जाता है और ना ही अभाज्य माना जाता है। इसकी वजह ये है कि हम अभाज्य संख्याओं अभाज्य संख्याएं उनको कहते हैं जिनके दो गुणनखंड होते हैं। जैसे मान लो दो है अभाज्य संख्या, तो दो किससे कटेगा, दो से कट जाएगा या फिर एक से कट जाएगा, यानी इसके दो गुणनखंड होते हैं। अब अगर बात एक की करें तो एक का तो सिर्फ एक ही गुणनखंड या फैक्टर होगा जो कि वन है, वन के अलावा किसी से ये नहीं कटता है। तो वन क्या हुआ, ना तो अभाज्य हुआ और ना ही ये भाज्य हुआ, क्योंकि इसका एक ही फैक्टर है। भाज्य होने के लिए दो से अधिक फैक्टर चाहिए और अभाज्य होने के लिए दो गुणनखंड चाहिए। फिर अगला तथ्य है, पाई एक अपरिमेय संख्या है जबकि बाईस बटे सात परिमेय है। देखिए पाई जो होता है ये अपरिमेय संख्या है, लेकिन जो बाईस बटे सात है इसका जो मान होता है वो परिमेय है, क्योंकि परिमेय को पी बटे क्यू के जैसा लिख सकते हैं और बाईस बटे सात को पी बटे क्यू जैसा लिख सकते हैं, तो ये परिमेय है। ये लेकिन पाई का जो है शुद्ध मान नहीं है, पाई का शुद्ध मान बाईस बटे सात नहीं है, मतलब पूरा पूरा अक्यूरेट हंड्रेड परसेंट पाई का मान बाईस बटे सात नहीं होता है, ये इसका निकटतम मान होता है। अगर ये पूरा हंड्रेड परसेंट इसका मान होता तो ये परिमेय है तो पाई भी परिमेय हो जाता, लेकिन ये चूंकि इसका निकटतम मान है, पूरा पूरा है नहीं, और पाई तो कंप्लीट है, इसलिए पाई एक अपरिमेय है, जबकि इसका निकटतम मान बाईस बटे सात ये परिमेय है। यानी पाई हमारा अपरिमेय संख्या है और बाईस बटे सात परिमेय है।
फिर आगे बढ़ते हैं। सभी परिमेय तथा अपरिमेय संख्याएं वास्तविक होती हैं। जितनी भी परिमेय और अपरिमेय संख्याएं हैं ये सभी वास्तविक संख्याओं के अंतर्गत आती हैं। अभाज्य संख्याओं को रूढ़ संख्याएं भी कहते हैं। कभी-कभी अभाज्य संख्याओं के बदले रूढ़ संख्याएं लिखा रहता है, तो आप कंफ्यूज ना हो, अभाज्य संख्याओं का दूसरा नाम रूढ़ संख्याएं भी है। एक से पच्चीस तक में अभाज्य संख्याओं की संख्या नौ होती है। मतलब एक से लेकर पच्चीस तक अगर आप संख्याएं लिखेंगे तो उनमें अभाज्य संख्याएं जो बीच में आ जाएंगी वो नौ होंगी। इसी तरह एक से पचास के बीच में अभाज्य संख्याओं की संख्या पंद्रह होगी। एक से सौ तक में अभाज्य संख्याओं की संख्या पच्चीस होगी। एक का स्वयं के अतिरिक्त कोई दूसरा गुणनखंड नहीं है। देखिए यहाँ पर ये बात विचारणीय है कि एक का एक का जो गुणनखंड है तो सिर्फ एक ही है, बाकी कोई नहीं है। पूर्णांकों में एक का कोई भी गुणनखंड नहीं है एक के अलावा, तो एक का स्वयं के अतिरिक्त कोई दूसरा गुणनखंड नहीं है। शून्य प्रत्येक संख्या से विभाजित हो जाता है। देखिए शून्य को प्रत्येक संख्या से विभाजित माना जाता है। जैसे कोई भी संख्या है उससे शून्य को विभाजित करें तो शून्य ही आता है। जैसे आप थ्री से डिवाइड कर दें जीरो को तो जीरो ही आएगा, तो शून्य क्या है, थ्री से डिवाइड हो गया। ऐसे ही शून्य यानी जीरो हर एक संख्या से डिविजिबल है। किसी भी संख्या को शून्य जीरो से विभाजित नहीं किया जा सकता है। देखिए कोई भी संख्या हम लें और अगर उसको हम जीरो से डिवाइड करें तो ये संभव नहीं है, ये अपरिभाषित माना जाता है। तो किसी भी संख्या को शून्य से विभाजित नहीं किया जा सकता है, ये असंभव है। तो प्यारे मित्रों, ये हमारा आज का वीडियो था। आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से आप बताएंगे और हमारे YouTube channel oto maths को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेंगे। आप सभी लोगों ने अपना कीमती समय हमारे वीडियो को सुनने में, देखने में दिया। सबको हमारी तरफ से thank you और धन्यवाद।